हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है विजडम के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर। मैं नितिन शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं। यदि आप इस चैनल पे नए आए हैं तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ के साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जितनी भी आप पर लाइव क्लासेज होगी उन सभी क्लासेज का नोटिफिकेशन आप सभी तक नोटिफाई हो सके। चलेगा, आज एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में हम बात करने वाले हैं कि COLOUR CODING क्या होती है। हमारी जितने भी गैस सिलेंडर आते हैं, है ना, मार्केट के अंदर आपने देखे होंगे, हॉस्पिटल के अंदर आपने ड्यूटी करी होगी और वहां पर जो है अलग-अलग गैस के अलग-अलग जो है वो कलर हमें देखने को मिलता है। तो बात करते हैं, एक छोटा सा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बनता है कि आपके यहां पर कलर कौन सा होता है, कौन सी गैस हमें देखने को मिलती है। तो सबसे पहली गैस आप सभी लोगों ने पढ़ी होगी ऑक्सीजन। सभी लोग जानते भी हैं, क्वेश्चन भी बनता है कि सर पहली जो है वो गैस कौन सी है, ऑक्सीजन है। कि सर ऑक्सीजन का जो कलर होता है वो क्या होता है। अब ऑक्सीजन का कलर जो होता है सिलेंडर का, कि सर एक तो होता है शोल्डर का कलर, कि शोल्डर का कलर क्या होता है। एक क्वेश्चन बनता है कि उसकी बॉडी का कलर क्या होता है। शोल्डर मतलब कंधा, बॉडी मतलब पूरी बॉडी। तो सर शोल्डर की बात करते हैं तो उसके शोल्डर का कलर कौन सा होता है दोस्तों, कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट कर देना, व्हाइट कलर का होता है। लेकिन बॉडी की बात करते हैं तो बॉडी कौन से कलर की होती है, ब्लैक कलर की हमें देखने को मिलती है। अरे बोलो यस या नो, आप सभी लोगों ने देखा भी होगा ऐसा सिलेंडर, दिखा देता हूं कैसा सिलेंडर, ये इस तरीके का सिलेंडर देखा होगा आपने, ये देखो, इज दैट क्लियर कि जिसकी बॉडी क्या है दोस्तों, पूरी काली है, ये पूरी बॉडी है और वो ब्लैक है, लेकिन शोल्डर वाला एरिया जो है वो क्या है दोस्तों, व्हाइट है। तो सर ये कौन सा सिलेंडर है, ये ऑक्सीजन का सिलेंडर होता है और आप हॉस्पिटल के अंदर जनरली इसको देखते भी होंगे। चलेगा, सेकंड गैस कौन सी है जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, जिसकी आप बात करते हैं, नाइट्रस ऑक्साइड। क्या है सेकंड वाली गैस कौन सी है, नाइट्रस ऑक्साइड। नाइट्रस ऑक्साइड। चलेगा, कौन सी गैस की बात कर रहे हैं दोस्तों, नाइट्रस ऑक्साइड गैस की बात करते हैं कि नाइट्रस ऑक्साइड गैस का जो कलर होता है वो कौन सा होता है, लाइट ब्लू कलर का हमें देखने को मिलता है। कौन सा कलर हमें देखने को मिलता है, लाइट। लाइट का मतलब हल्का ब्लू कलर जो है हमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन मिलता है मेडिकल एयर। ये भी काफी बार क्वेश्चन आता है कि मेडिकल एयर जो होती है उसका जो कलर होता है, जो हॉस्पिटल के अंदर पाइपलाइन डली हुई होती है मेडिकल एयर, उसका कलर हमें कौन सा देखने को मिलता है, तो आप बोलोगे ब्लैक एंड व्हाइट। कौन सा देखने को मिलता है, ब्लैक एंड व्हाइट। कि सर ब्लैक एंड व्हाइट जो है हमें दिखाई देता है किसका, मेडिकल एयर का। किसका? यदि आप मेडिकल एयर की बात करेंगे तब, ठीक है। फिर बात करते हैं आप हॉस्पिटल के अंदर एक वेंटिलेटर वाला पेशेंट, उसके पीछे की तरफ या साइड के अंदर एक येलो कलर का भी बॉक्स लगा रहता है। अरे येलो कलर का सिलेंडर देखा है क्या आपने कि सर येलो कलर जो आपको दिखाई देता है वो किसके लिए दिखाई देता है? सक्शन के लिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि जो वो आपको येलो कलर का दिखाई दे रहा है वो येलो कलर का क्या है दोस्तों? वो सक्शन है। सक्शन का मतलब सक्शनिंग के अंदर काम में आता है सक्शन वाला, ठीक है। येलो कलर का हमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट फिफ्थ पॉइंट लिखिए नाइट्रोजन। नेक्स्ट फिफ्थ सिलेंडर लिखो नाइट्रोजन। कि नाइट्रोजन गैस का जो सिलेंडर होता है वो हमें कौन से कलर का दिखाई देता है? कमेंट बॉक्स के अंदर यदि आपको पता हो तो आप जरूर कमेंट कर भी सकते हैं कि सर नाइट्रोजन जो होती है वो कौन से कलर की हमें देखने को मिलता है। आप बोलोगे ब्लैक कलर का हमें क्या देखने को मिलता है, उसका सिलेंडर हमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि सर आपने पढ़ाया था कार्बन डाइऑक्साइड CO2, क्या कि सर यदि कार्बन डाइऑक्साइड या इसे CO2 के नाम से जानते हैं तो सर ये CO2 का कलर क्या होता है? आप बोलोगे ग्रे कलर हमें देखने को मिलता है। कौन सा कलर देखने को मिलता है? ग्रे कलर जो है हमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट सेवन पॉइंट लिखिएगा कि यदि आपको पूछे कि सर हीलियम गैस होती है, कौन सी गैस होती है? हीलियम। और हीलियम गैस के अंदर सर उसका कलर जो है वो कौन सा हमें देखने को मिलता है? आप बोलोगे ब्राउन कलर हमें देखने को मिलता है। कौन सा कलर देखने को मिलता है? ब्राउन। आई होप आपको गैस सिलेंडर के बारे में समझ में आ गया होगा कि यदि आज के बाद में यदि आपसे इसके ऊपर क्वेश्चन पूछे जाएं तो क्या आप इन क्वेश्चंस को गलत करोगे? क्या नहीं करने हैं। हर एक चीज के बारे में आपको बता दिया गया है कि कौन सा COLOUR CODING होता है जो हमारे हॉस्पिटल्स के अंदर बेसिकली यूज में लिया जाता है। आई होप सबको समझ में आ गया होगा। यदि आ गया है तो कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर कमेंट करिएगा कि सर नेक्स्ट टॉपिक हमें क्या पढ़ना है। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के अंदर। Bye bye and take care.